नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं 40 दिन का strategy मास्टर प्लान बताऊंगा कि कैसे आप 40 दिन लगातार कंटिन्यूअस पढ़कर Delhi Police constable में आप सिलेक्शन ले सकते हैं। मैं खुद का अपना प्रयास बताने वाला हूं आपको। हमने सी एच एस एल पे क्वालिफाई किया है, ये आपके सामने रोल नंबर दिखाई दे रहा होगा, ये मेरा रोल नंबर है, है ना। मेरा एक सौ बासठ नंबर आया था सी एच एस एल में। तो मैंने कैसे सिलेक्शन लिया था वही मैं आपको अपना एक्सपीरियंस में बताऊँगा कि मैंने आप कैसे पढ़ा था, वही आप अप्लाई करेंगे Delhi Police constable में। इतना अच्छा प्लान होगा गाइज, अगर सभी फॉलो करते हैं लगातार चालीस दिन आपका कोई भी सिलेक्शन रोक नहीं सकता है भाई। कैसे पढ़नी है, कौन सी बुक आपको पढ़ना है, कितना देर पढ़ना है, सभी चीज़ें बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। हाँ, एक और बात फ्रेंड्स, अगर इस आप चैनल पर नए हैं, नए नए जुड़े हो तो इस चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे और इस वीडियो को जरूर शेयर करना है और इस वीडियो को लाइक भी कर देना है। चलिए आगे अब बात करते हैं। फ्रेंड्स, आपको मास्टर प्लान जानने से पहले आपको मैं कुछ बेसिक बातें बताना चाहता हूं ताकि मुझे अच्छा लगेगा बताने में, आपको ध्यान से समझेंगे, ये बातें पता रहेगी तो और मज़ा आएगा मास्टर प्लान को जानने में। देखिए, जो फॉर्म का डेट आया था एक नौ दो हज़ार तेईस में फॉर्म भरना का स्टार्ट हो गया था। लास्ट डेट था गाइज कितना, तीस नौ दो हज़ार तेईस, यानी एक महीने आपको टाइम दिया गया था फॉर्म को फिल करने के लिए। और एग्जाम डेट को ध्यान से रखेंगे दिमाग में, चौदह तारीख से एग्जाम होगा, ग्यारहवीं मंथ से स्टार्ट हो जाएगा, ग्यारहवीं मंथ में चौदह तारीख दो हज़ार तेईस इसी साल में, है ना। और लास्ट डेट है पाँच बारह और दो हज़ार तेईस, मतलब चौदह से स्टार्ट होगा, पाँचवें पाँच तारीख बारहवें महीने तक कम से कम बीस इक्कीस दिन आपका एग्जाम चलने वाला है, है ना। चलिए, तो ये डेट को ध्यान से रखेंगे दिमाग में कब से आपका एग्जाम आएगा। मिनिमम एज की बात करें तो अट्ठारह ईयर से मैक्सिमम पच्चीस ईयर्स था, है ना। मिनिमम अट्ठारह ईयर्स था, अब मैक्सिमम पच्चीस साल के थे। और टोटल वैकेंसी कितनी थी गाइस, सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस, जिसमें मेल का टोटल वैकेंसी था, जो पुरुष है उनका पाँच हज़ार छप्पन था और फीमेल के देखें तो दो हज़ार चार सौ इक्यानवे। तो ये आपका टोटल वैकेंसी है, मेल और फीमेल के देख रहे हैं कितना कितना है। और यहाँ पे देखें तो एजुकेशन कितना था, टेन प्लस टू, है ना, आपको इंटर करना होगा, एजुकेशन टेन प्लस टू मांगा गया था। और यहाँ पर सिलेबस थोड़ा देख लेते हैं तब समझेंगे मास्टर प्लान। तो सिलेबस में जीके में से पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, है ना। यानी इस प्रकार टोटल मार्क्स कितना होगा, पचासी होगा। जब एक क्वेश्चन एक मार्क का है, एक नंबर का है, तो पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के होंगे, है ना। और रीजनिंग के देखें तो पच्चीस क्वेश्चन पूछा जाएगा और पच्चीस मार्क्स का, मैथ्स के पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का, और कंप्यूटर का दस क्वेश्चन दस मार्क्स का। क्लियर। तो इस प्रकार आपका कितना क्वेश्चन, पचास और पच्चीस और ये टोटल क्वेश्चन हो जाएंगे आपका गाइस हंड्रेड, है ना, हंड्रेड। और टाइम कितना मिलेगा इन सभी क्वेश्चन को हल करने के लिए, नब्बे मिनट। नब्बे मिनट में सभी क्वेश्चन को आपको हल करना है। और इधर उधर टिक नहीं लगाएंगे, क्यों? क्योंकि निगेटिव मार्किंग है जीरो पॉइंट टू फाइव का। अगर क्वेश्चन रॉन्ग करते हैं तो जीरो पॉइंट टू फाइव नंबर आपका कट जाएगा प्रत्येक क्वेश्चन पर, है ना। तो गलती नहीं करना है क्वेश्चन में, ध्यान से जो आएगा उसी को आप भरेंगे।
है ना, क्योंकि निगेटिव मार्किंग दे रखा है तो 0.25 का है भाई, तो आराम से बढ़िया से आपको क्वेश्चन पर टिक लगाना है। तो ये बेसिक बातें थी, आपको पहले से पता होगी, मुझे पता है। अब समझते हैं मास्टर प्लान कि मास्टर प्लान है क्या, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आइए समझते हैं कि 40 दिन का strategy क्या है, ये मास्टर प्लान है क्या, 40 दिन कैसे फॉलो करना है, ध्यान से समझना। अगर लगातार आपको 40 दिन पढ़ोगे तो कोई सिलेक्शन रोक नहीं सकता आपका, लिख ही दे सकता हूँ। तो कैसे फॉलो करना है समझना। देखिए 40 दिन आपको लगातार पढ़ना है तो कितनी देर आपको पढ़ने पड़ेगी, ये पहले मुख्य बातें हैं, इंपॉर्टेंट बातें हैं। तो कम से कम मिनिमम 7 से 8 घंटे आपको पर डे कंटिन्यूअस पढ़ाई करनी पड़ेगी। 7 से 8 घंटे, 7 से 8 घंटे आपको ज़्यादा नहीं है, 24 घंटे में 7 से 8 घंटे ही पढ़ना है। जब हम छोटे थे नन्हे मुन्ने तो सुबह जाते थे और शाम को स्कूल से आते थे, तो पूरा दिन स्कूल में ही चला जाता था। तो यहाँ पे तो लाइफ की बात है भाई, तो 7-8 घंटे तो पढ़ ही सकते हो। चलिए तो 7-8 घंटा पढ़ना है। पहले स्टार्ट करेंगे जीके से हम कि जीएस में कैसे क्या करना है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। 50 क्वेश्चन पूछ जाएंगे 50 मार्क्स का, तो इसमें कितना स्कोर करना है आपको पहले ये जान लो। देखिए कम से कम जीके तो बहुत टफ होता है, तो कम से कम 30 से 35 टारगेट बना के रखना है कि 50 में से 50 में से आपको 30 से 35 क्वेश्चन सही कर देना है। ये आपका टारगेट है। काट छांट कर क्वेश्चन रॉन्ग वॉन्ग कर कर 30 से 35 आपका क्या है टारगेट है। इससे ज़्यादा हो जाए कम नहीं होना चाहिए, है ना, है ना। 40-45 तो हो नहीं पाएगा क्योंकि बहुत ही टफ हो जाता है। किसी भी एग्जाम में आप कोई भी एग्जाम देंगे उतना सही नहीं हो पाता जीके। तो कम से कम आपको 30 से 35 आपको टारगेट बनाना है कि मेरा इतना क्वेश्चन सही हो जाए काट छांट कर, है ना, निगेटिव मार्क काट कर। क्लियर है ना। चलिए यानी 30-35 नंबर आ जाना चाहिए, तो ये आपका टारगेट है 50 में। क्लियर ना। तो फ्रेंड्स ये 30-35 कैसे आएगा ये समझो। चलिए तो जीके के लिए क्या करो, जीके के लिए करना क्या है, आपको लूसेंट की बुक उठानी है, है ना। सभी जीके की बुक एक ही होती है, तो लूसेंट रखेंगे हम, बहुत ही अच्छी बुक है, आपके सामने फोटो दिखाई दे रहा होगा। तो ये बुक लेना है थ्योरी वाला, है ना, थ्योरी के बुक, इसमें सारा थ्योरी दिया होगा लूसेंट का। तो लूसेंट के बुक का थ्योरी लेना है और 1.5 घंटे उसमें से कोई भी टॉपिक उठा लीजिए, मतलब लगातार लाइन से पढ़ेंगे ना तो उसमें जो टॉपिक उठाए, जैसे मुगल साम्राज्य हमने ले लिया, तो इसको कंटिन्यूअस आपको 1.5 घंटे पढ़ने हैं, है ना। थ्योरी कंप्लीट कर लिया। चलिए थ्योरी कंप्लीट करने के बाद प्रैक्टिस कैसे करना है ध्यान से समझना। लूसेंट का बुक उठानी है, है ना, एक और लूसेंट का बुक आती है, सामने फोटो होगा, वो होते हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव, है ना। तो लूसेंट के जो बुक थ्योरी में से जो आपने टॉपिक पढ़ा है ना, जैसे अशोक आपने पढ़ लिया पूरा, उसका थ्योरी कंप्लीट किया, तो फिर ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव वाले बुक में जाना है लूसेंट के, उसमें से आपको करना क्या है, अशोक वाला टॉपिक निकालनी है। तो पूरा इस थ्योरी का निचोड़ इसमें दिया है, पूरा ऑब्जेक्टिव दिया है, एक एक पॉइंट दे रखा है। तो आपने ये कंप्लीट किया तो इसमें से आप टिक लगाएं कि मेरा कितना सही हुआ, जो गलत हुआ उसको याद रखें और जो सही हुआ उसको भी याद रखें। तो इससे बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बनेगा और आपकी प्रैक्टिस में जान ही जान आ जाएगा, है ना।
पूरा क्वेश्चन आपका कंप्लीटली रिवाइज हो जाएगा। तो ये दो बुक मैं रिकमेंड करूंगा, बहुत ही बेहतरीन है बुक आपके लिए, जीके के लिए, है ना। चलिए बहुत ही काफ़ी है Delhi Police constable के लिए दो बुक। आप पढ़ना कितना है गाइस, तीस मिनट, है ना, तीस मिनट, तीस मिनट पढ़ना है, यानी यहाँ डेढ़ घंटे और ये दो एक आधे घंटे हो गए, दो घंटा, है ना, दो घंटा हुआ। चलिए उसके बाद करेंट अफेयर्स की बात कर रहा हूँ। तो करेंट अफेयर्स कैसे तैयारी करना है, देखिए वीकली, साप्ताहिक आपको करेंट अफेयर्स लेना है, वीकली, मंथली नहीं लेंगे, वीकली लेंगे करेंट अफेयर्स, बहुत ही अच्छा होगा, कम डोज रहेगा। तो वीकली उठाना है और तीस मिनट लगातार आपको पढ़नी है, और पर डे आप पेपर भी पढ़ेंगे, है ना, पेपर भी पढ़ना है। तो करेंट अफेयर्स पढ़ना है वीकली वाला, साप्ताहिक, मंथली नहीं लेंगे, साप्ताहिक उठाना है तो वीकली लेंगे और आधे घंटे पढ़ना है। यानी ओवरऑल आपको कितना पढ़ाई करना पड़ेगा जीएस के लिए, अढ़ाई घंटे, है ना, दो पॉइंट पाँच बोले तो अढ़ाई घंटे आपको पढ़ाई करना पड़ेगा। जीके बहुत ही इंपॉर्टेंट है Delhi Police के लिए, क्योंकि पचास क्वेश्चन यही रहेगा, तो इसके लिए ज़्यादा टाइम आपको देना पड़ेगा, तो ढाई घंटे पढ़ना पड़ेगा, है ना, ढाई ढाई घंटे, क्लियर है ना। चलिए इतना तो कर सकते हो, ये हो गया गाइस जीके के लिए। अब बाद में बताऊंगा एक और प्लान, ध्यान से समझो। पहले इतनी बातें क्लियर हुई, जीके कंप्लीट हुआ, जीके ऐसे ही करोगे सिलेक्शन कोई नहीं रखेगा भाई, तीस पैंतीस हो जाएगा आराम से, क्लियर है ना। यहाँ से थ्योरी, यहाँ से ऑब्जेक्टिव, उसके बाद आपको वीकली करंट अफेयर्स और पेपर भी पढ़ने पढ़ने रहना है लगातार कंटिन्यूअस। चलिए तो जीके आपने समझ गया। अब अगले टॉपिक की बात करते हैं, अगला सब्जेक्ट मैथ्स रीजनिंग के समझते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट सब्जेक्ट की तैयारी कैसे करेंगे उसको समझते हैं आप, और वीडियो के अंत में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, तो जाने के नहीं अंत तक बने रहने का। चलिए दूसरे स्थान पर हमने रखा रीजनिंग को। क्यों दूसरे स्थान पर? क्योंकि इसके 25 क्वेश्चन आएगा तो दूसरे पर रखना पड़ेगा, है ना। तो इसमें कैसे क्या करना पड़ेगा समझते हैं। कंसेप्ट आपको क्लियर करना है नोट से, मतलब जो आपने कॉपी बनाई है, आपने क्लासिक कर रखी है, तो उसमें जो आपने कॉपी बनाया, जो आपने नोट्स बनाया, उस नोट से कोई भी टॉपिक उठा लीजिए, है ना। जैसे हमने डाइस उठाया, डाइस के टॉपिक को 30 मिनट पूरा आपने कंसेप्ट देख लिया, है ना, 30 मिनट आधे घंटे पूरा उसका कंसेप्ट थ्योरी देख लिया। उसके बाद कंसेप्ट क्लियर के बाद प्रैक्टिस आपको लगानी है किरण की बुक में, है ना। तो डाइस वाला ही आप एक्सरसाइज निकालेंगे किरण के पब्लिकेशन में, और उसमें आधे एक घंटे आप प्रैक्टिस लगाएंगे, एक घंटे में बहुत सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे, है ना। तो अच्छी आपको प्रैक्टिस होगी, तालमेल बैठेगा। ये रहा गाइस किसका, रीजनिंग का, है ना। देखिए ये जो हम प्लान बता रहा हूँ उन्हीं लोगों का बेनिफिट हो पाएगा जिन्होंने पहले से क्लासें कर रखी है। जो भाई क्लास नहीं कियागा वो कैसे कर पाएगा बताइए। एक से डेढ़ महीना टाइम है, तो एक से डेढ़ महीना में क्या हो सकता है, प्रैक्टिस है जो आपको सिलेक्शन दिला सकता है, और तो कुछ है नहीं, क्लास तो हो नहीं पाएगा डेढ़ घंटे एक से डेढ़ महीने में। तो प्रैक्टिस जितना करे आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, है ना। चलिए तो ये हो गया रीजनिंग के लिए, क्लियर ना। तो रीजनिंग में कितना स्कोर करना है ये समझ ले, कितने क्वेश्चन पूछ जाएगा, पच्चीस, है ना, पच्चीस क्वेश्चन आएगा।
तो आपको टारगेट बनाना है गाइज कम से कम तेईस आप कर करें क्वेश्चन को सॉल्व कर दें। तेईस क्यों सॉल्व करना है? क्योंकि आपका जो जीके उसमें तीस से पैंतीस क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, तो तेईस इसमें टारगेट बनाएंगे। क्लियर ना? तेईस, बाईस, तेईस मिनिमम। क्लियर है? बाईस तेईस आपका करेक्ट क्वेश्चन हो जाना चाहिए। चलिए पच्चीस में से बाईस तेईस, क्लियर है ना? अब बात करते हैं मैथ्स का। देखिए मैथ्स के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि मैथ्स के क्लास है, मैथ्स का प्रैक्टिस मैं इस चैनल पर कराऊंगा, तो प्लीज इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, है ना, और वीडियो को शेयर करें। डेली मैं मॉक लेके आऊँगा, डेली पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाऊंगा, तो पैंतालीस दिन में समझ लो भाई चालीस दिन में कितना हो जाएगा क्वेश्चन। तो मैथ के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, बेनिफिट से आप पढ़ेंगे इस क्लास में। चलिए तो कंसेप्ट गाइज आपको क्लियर करना है नोट से, जैसे ये है उसी प्रकार ये भी है। नोट्स आपने जो कॉपी बनाई होगी, आधे घंटे आपने पढ़ा है ना, आधे घंटे आपने जैसे परसेंटेज है पूरा कंसेप्ट उसका क्लियर किया आधे घंटे में। उसके बाद प्रैक्टिस करनी है किरण की बुक से, है ना, किरण में से प्रैक्टिस करनी है, जो आपने टॉपिक इसमें पढ़ा वही टॉपिक निकाल के आपने एक घंटे प्रैक्टिस कर लिया, क्लियर है ना। तो ये जीके और सॉरी रीजनिंग और ये हो गया आपका मैथ्स, दो पॉइंट खत्म ये। अब लास्ट वाला पॉइंट समझे, कंप्यूटर। कंप्यूटर के लिए क्या करना है, बहुत ही बेहतरीन तरीका बता रहा हूँ। एक टीसीएस की पैटर्न की बुक आती है, है ना, मोहन सैनी का, तो ये बुक ले लेनी है, बहुत ज़्यादा यूजफुल है ये बुक सभी एग्जाम के लिए, C H S L, C G L सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है ये बुक, है ना। आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, ये बुक उठानी है और इस बुक को पर डे एक घंटे आप पढ़ लें, बस आपका बेड़ा पार हो जाएगा। एक घंटे इसको पढ़ना है बस, एक घंटे वन आवर्स पढ़े तो ओवरऑल कितना टाइम हो गया गाइज, इसके लिए सिर्फ वही बुक आपके लिए रणबाण है, है ना, पूरा खत्म कर देगा, क्लियर ना। तो टाइम कितना हो जाएगा, पहले ढाई घंटा और यहाँ पे देखेंगे तो तीन, तीन घंटे, और यहाँ पे हम कितने घंटे, साढ़े छः घंटे हुआ ना, साढ़े छः घंटा हो गया। तो अपनी साढ़े छः घंटे आपने पढ़ा, इतना देर आपने पढ़ा, छः घंटे तीस मिनट आपने पढ़ाई की, है ना। तो फ्रेंड समझना, अब क्या करना है, एक घंटा समझना, अब इसमें प्लस और वन आवर्स ऐड कर देंगे, यानी साढ़े सात घंटे आपको पढ़ाई करनी है। तो आ, एक घंटे अब क्या करना है, ध्यान से समझना, एक घंटे का daily daily per day, per day आपको मॉक लगाना है, है ना, मॉक लगाना है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मॉक लगाना है पर डे। किसी भी टाइम चौबीस घंटे में एक घंटे मॉक निकालेंगे जरूर, यही जो है आपको सिलेक्शन की तरफ खींचेगा। और ये नहीं लगाओगे तो आपका सिलेक्शन हो नहीं पाएगा, क्योंकि जितना आपने कंसेप्ट आपने क्लियर किया उसके बाद मॉक लगा दोगे, सारी बातें आपके दिमाग में ए टू जेड आपकी बैठ जाएगी, क्लियर ना। तो मॉक ही है जो आपको सिलेक्शन दिला सकता है, क्लियर है ना। तो मॉक लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑनलाइन दे या ऑफलाइन दे मुझे नहीं पता, आपको मॉक देना है।
ज़्यादा करेंगे कि आप ऑनलाइन ही मॉक दें, है ना, ऑनलाइन, क्योंकि आपकी एग्जाम तो ऑनलाइन होगा, तो ऑनलाइन मॉक दोगे तो बहुत ही आपको यूजफुल होगा, है ना। सभी चीज़ें आपको माउस वगैरह हिलाने में थोड़ी सी दिक्कत नहीं होगी और सभी चीज़ें ऑनलाइन जो होती है ना एग्जाम, उसी तरह डी टू ऑनलाइन ही मॉक भी होता है। तो मॉक लगाने के लिए जरूर आप आकर्षित करेंगे, मॉक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये रहा 40 दिन का strategy, इसे लगातार आप 40 दिन पढ़े, यानी साढ़े सात घंटे पढ़ना है, 40 दिन कंटिन्यूअस 40 दिन पढ़ते हैं तो कोई सिलेक्शन रोक नहीं सकता। और मैथ के लिए, है ना, सिर्फ और सिर्फ मैथ के लिए बता रहा हूँ, मैथ के लिए आप टेंशन न ले, मैं डेली इस पर प्रैक्टिस कराऊंगा क्वेश्चन के लिए, बहुत ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराने वाला हूँ। तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और शेयर जरूर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, जय हिंद।